हेलो एवरिवन वेल्कम टू मैं चैनल हिंदी टारोटक ट्रिपल टू मैं हूँ पलवी कैसे हैं आप सबी लोग आप सबी अच्छे होंगे इस लीडिंग में देख रही हूँ क्या है आपके परसन के लेट नाइट एमोशन इनकी फिलिंग आपको लेकर आप से जड़ेवे रिष्टे को लेकर अब इनका क्या सोचना है कैसा महसूस करना है इस चीज़ को इस लीडिंग में कवर करा जा रहा है लेकिन उससे पहले सबसे पहले आपके पास पहुचे और अपने खुबसूरत हाथों से विवस लाइक जरू से कीजेगा क्लीम और ग्याटिक्यूर देना बिल्कुर भी नहीं भूलिएगा ठीक है बैक टू दा रीडिंग विवस देखिए आपको क्या करना है रीडिंग के दौरान कोशिश ही कर है कि आप अपना मैक्सिमम फोकस अपने परसन के उपर बनाए रखे हो सकी तो उनका नाम और अपना नाम मन ही मन में जब यहां पर कार्ड्स स्प्रेड करे जाए तो उस दौरान तीन से लेकर पांच बारा प्ले लीजेगा ताकि आपको आपके सवालों का जवाब मिल परसन के करेंट स्टेट अप माइन को बताए विवर्स को लेकर विवर्स से जुड़े होई कनेक्शन को लेकर यह परसन अपके स्टेट अप माइन में है इस प्रेड गाइप लिए देवाई मुझे गाइप की चरब बताएए वाई डोंट यू अंडरस्टैंड मी प्रेड गाइप की चरब बताएए मुचे गाइप की चरब बताएए मेरे विवस के परसन की करंट एन अधिस करंट स्टेश अप उप माइन को बताईए विवस को लेकर विवस जोरे हुई कनेक्शन को लेकर तो डिफिकल्ट एंडिंग दो काड्स हैं यहां पिर डिफिकल्ट पाथ एन अनकंट्रोलेबल लव ग्लारिफिकेशन मेन्यू प्लेट एंड बॉट्टम इस नू फिलेंग जब मैं तैरो से क्लारिफिकेशन के लिए कार्ट निकालूंगी डेफिनितली आपको बताऊंगी को जो जो राश्य यहां पी मुझे दिखाई देंगी ठीक है अभी पहले इनके स्टेट अफ माइन को इनकी अनर्जी को जान गए हैं देखो वीवर्स यहां पर ना ऐसे मुझे चांसे दिख रहे हैं कि आप दोनों के बीच में एक ऐसा पास्ट रहा जिसमें इस इंसान ने बहुत सारी गल्ती करी और जो भी इन्होंने गल्तिया करी वो बेसिकली ऐसा नहीं कि जानी अन जानी में हो गई या वो गल्तिया ऐसी थी जो इन्हें भी पता है कि वो गल्ती माफ करने लायक नहीं है या पिर यह कह सकते हो कि उन गल्तियों की बचसे कहीं न कहीं जो आपके दिल में इनके लिए फीलिंग्स थी वो फीलिंग्स मर गई या उन फीलिंग्स में कहीं न कहीं जरार आ गई तो यह प लेकिन आप ये बात समझेगा कि जब इनसान को पता है कि उसमें क्या क्या गलतिया करी है तो अब इनसान के पास क्या option है बिसिकली उसके पास ये option है वो अपनी गलती को accept कर ले, स्विकार कर ले, माफी मांग ले, ठीक है अपनी ego को side में रखकर आपकी तरफ बढ़ जाए रिष्टा कुछ भी हो रहा हो लेकिन इनके लिए अपना घमंड अपना ego बचाई रखना उसे safe and secure करना वो ज्यादा important बना हुआ है और इसी reason की वज़े से ये person बचाई आपको समझने के, अपने आपको समझने के या अपनी गलती को समझने के, उसे समझाने के इस कोशिश में, इस जद्दो जहद में या इस manipulation में जादा अपने आपको रख रहे हैं जिसमें आपसे कहा जा रहा है या आप पर point करा जा रहा है कि आप इन्हें नहीं समझे, आप इन्हें नहीं समझना चाहरे हो तो वो state of mind मुझे इस person का दिख रहे है चीक है और यह person जान रहे है समझ रहे है और आखिर आपका इनको ना समझने के पीछे का कारण क्या है वही चीज वही बात इस इंसान के दिमाग में 24 गंटे चल रही है वही बात कही न कही इस इंसान को बार-बार याद आ लिए इन्हें पता है इस चीज का clarification इनने इनके हलातों ने इनने अच्छी तरीके से दे दिया कि इस point पर आकर अब इस इंसान को ना या तो मापी मांगनी पड़ेगी या फिर इन्हें आपकी मदद मांगनी पड़ेगी तो वो चीजे इस इंसान को समझ में आ रहे हैं क्योंकि आपका प्यार एक ऐसा प्यार था जिसे नापा तोला नहीं जा सकता इसे कैलकुलेट नहीं करा जा सकता इवन इस प्यार को कंट्रोल भी नहीं करा जा सकता तो यहां पर इस इंसान को ना इस पल में यही चीजे काफी जादा difficulty फील करा रही है या पिर यह कह सकते हो रास्ता जो भी है आपकी तरफ बढ़ने का वो रास्ता इस इस इंसान को काफी जादा complicated नजर आ रहा है यूकि उस रास्ते पर चल कर जब यह आपके पास पहुचते हैं तो इन्हें कही न कही अपने आप से उस चीज को face करना होगा कि बिना आपके यह कमजोर है इन्हें आपकी जरूरत है और इन्हें आपकी जरूरत है इसके लिए अगर इन्हें माफी माँगनी है तो यही सभी चीजे सिंसान के लिए difficult हो रही है और ना सिर्फ कीवल यही चीजे difficult हो रही है इन्हें पता इस रिष्टे को खतम करने में भी इन्हें ना बहुत difficulties हो रही है यानि कि रिष्टा खतम भी नहीं हो रहा ना आर उपार है ना पार उपार है हर वक्त 24 गंटे आप इनके दिल और दिमाद में चल रहे हो और उसके अलग इस इंसान को कही न कही आपकी तरफ से एक और vibration आ रही है कि आपके दिल में जो इनके लिए feelings थी, emotions थी, respect थी वो सब भी खतम हो गई है वो भी आप एक्दम feelingless हो गई हो दिल के मामले में, feelings के मामले में शायद आप एक्दम सुन हो गई हो ठंडे पड़ गई हो और वो चीजे भी इस इस इंसान को हिम्मत नहीं दे पा रही है कि आपको face करें तो आपको तो definitely यह चीजे लग रही है कि आ नहीं रहे अगर feelings है तो आ क्यों नहीं रहे लेकिन यह person अपनी अंतिम सास्तर उस तरह से लड़ रहे है कि बजाए यहाँ पर अपने आपसे गल्ती मानने के या माफी मांगने के सामनी वाला अपने आप ही चीजों को समझ ले सामनी वाला अपने आप से ही चीजों को कर ले तो फिर पाती कोछ और है यानि कि पकी पकाई खीर खाने की इच्छा इस इंसान की बननी है इस वक्त की ठीक है साब भी मर जाए लाटी भी ना तूटे और आप भी मिल जाओ इगो भी ना तूटे आप इनकी तरफ बढ़ जाओ और मापी भी ना माहनी पड़े आप इनकी तरफ बढ़ जाओ तो और अल्टी मेटी ये भी यहाँ पर जाहिना हो पाए कि इन्हें आपकी अब जरूरत लगी है तो मैं ऐसे ऐसे पर संसे दिल लगा बैटे हो यार जो मैन्यूप्लेशन यहां पे लिए हो रहा है यानि कि यहां पर अभी भी मैन्यूप्लेशन चल रहे हैं लेकिन किस वे में चल रहे हैं मैं आपको और बता चुकी हूँ फीलिंग्स है जरूरत है सब कुछ है इस इंसान को लेकिन स्टिल जिद्धी बहुत है अडियल बहुत है यह एनरजी आप पर आ रही है चलिए मैं ठैरों से देखती हूँ दर मैं आपको और बताऊंगी कि इस state of mind के साथ यह person पर आपको राश्य भी अब बताऊंगी पहले में कार्ड्स निकाल लेती हूँ फिर उसके बार हम यहाँ पर पढ़ेंगे कार्ड्स को गाइट कीजे universe please divine please archanges please olie angels please spread guide मुझे guide कीजे बताएए मेरी viewers की person की current energies क्या बनी हुई है spread guide please divine मुझे guide कीजे viewers के person current में viewers को लेकर कैसा महसूस कर रहे है spread guide please divine मुझे guide कीजे बताएए वीवर्स के परसन की करन्ट पीलिंग्स क्या है इस स्टेट ऑफ माइन के साथ डिवाइन गाइड कीज़े स्ट्रेंथ एंड नाइन अपैंड यहां पे लियो है आपका और एरी इस लियो एंड साजिटेरिया समेश सिंगल नरू राशी कापे स्ट्रॉंग में है काइड काइड की जो काईए इस परेख है वीवर्स के परसन की करेंट अनाजी करेंट स्टेट ऑफ माइन को बताईए वीवर्स को लेका वीवर्स के जुड़े हुए रिष्टे को लेका वीवर्स के परसन की करेंट पीलिंग्स करेंट अनाजी टेन ओफ सूर्स एंड पेज ओप्स क्या बनी हुए है नाइन ऑप टैंटिकल्स अन्द फूर स्प्रेट गाई कीजिए प्यूर्स के परसुन की करें की तीले करेंट इनदीजस से स्टेट ऑफ माईल के साथ क्या है तो सबसे पहले राश्य यहां पर यहां पर विव वटर एलिमेंट कैंसर पाइस इन स्कॉर्पियो कर्कमिन ब्रेश्टिक राशी से एंड टॉरस वर्गो एंड कैपिकॉन विश्चप कन्यान मकर राशी भी है यहां पे वाटर एलिमेंट भी है कैंसर पाइसेज और स्कॉर्पियों करक्मीन विश्चिक राशी और मैं स्वायर एलिमेंट एरीस लियों सजिटेरियस तो आपको अल्रेडी बता चुकि हूँ तो ब्लॉक कर दिया है या आपको सोशल साइट से पूरी तरह से गायब कर दिया है या इनौने कर दिया है यानि कि अल्टी मेटी आप दोनों के दर्मियान यहां पर अच्छी कासी मुझे दिवारे खड़ी होते हुए दिख रही है और यहां पर यह परसना जो भी दिवारे ख उस ब्लॉक के जिसको खोल कर आगे से आकर आपसे बात करें तो कि इन्हें पता है कि अब आप उस मोड पर हो आप अब कहीं न कहीं इस रिष्टे के खतम होने के उस मोड पर उस पढ़ाव पे पहुँच गए हो जहां पे आप इन्हें समझने वाले नहीं हो या आप इन्हे चीज़े इस इंसान को न एक तो विवास जो स्ट्रेंट ये हमेशा पनाई रखते थे आपको जीतने की वो स्ट्रेंट को इनकी तोड़ रहे है ऐसा भी देख पा रही हूँ नहीं पता है कि अगर ये आपकी तरफ एक आफर लेकर आते हैं एक न्यू ब्लैंड बिकनिंग का अगर आपकी तरफ ये पहुचाते हैं तो शायद कुछ पॉसिबिलिटीज मिल भी सकती हैं यानि कि शायद वन परसेंट पॉसिबिलिटीज हो ये जो भी डिफिकल्टीज इन्हें अपनी साइट से दिख रही हैं वो डिफिकल्टीज हो ही न लेकिन वो अपना एगो अपन बनाने की कोशिश कर रहे हैं या सक पॉसन बनने की कोशिश इनके धू करी जा रही है ठीक है तो कि इनका दिल और इनका दिमाग समझ पा रहे है कि ओवर आल आपकी तरफ बढ़ना इट मीज माफी मांगना चास्ते अपने आप आसान हो जाएंगे जब ये हिम्मत करके आप ये सबी चीजे नौने बिना किसी इंटेंशन के करी हो ठीक है बिना चान बूच के करी हो क्योंकि यहाँ पे टेन अप सोर्स के एनरजी है विश्वास घात करा गया है आपके साथ आपको पता ही नहीं चला कि आपके परसन आपको दोका दे रहे हैं आपको तो तब ये कुछ था ये सभी चीजों के पीछे एक प्लानिंग करी गई थी और इसी रीजन की बज़े से बिसिकली ये परसन अपने इगो को ज्यादा सेफ और सिक्यूर कर रहे हैं जबकि जान रहे हैं कि इनके जो भी रास्ते हैं वो कैसे आसान हो पाएंगे या जान पा रहे हैं अल जरूर से आ रहे होंगे जैसे कुछ लोगों के केस में स्टैटस अभी ये चेंज करते होंगे कभी ब्लॉक कर दिया कभी अन ब्लॉक कर दिया ये किसी के ठू आपकी तरफ इनके साइट से मैसेज आ रहे होंगे तो कुछ लोगों के केस में हाँ पर ये चांसे बन रहे हैं क कि ये परसन ना अपनी तरफ से आपको छोटे-मोटे जेस्टर इसलिए दे रहे हैं क्योंकि बेसिकली इन्हें जरूरत तो है आपकी इनको इस वक्त में इस स्टेट अफ माइन के साथ ये चीजे फील हो रहे हैं कि आप सबसे जादा ये चीजे जान गए हो कि आप किसी ऐसे दिल लगाये बैठे हो या दिल लगा लिया जो सेलफिश है जिसने सिर्फ अपने बारे में सोचा अपनी कमफर्ट जोन के बारे में सोचा सिर्फ अपनी जिंदगी की नहीं शुरूबात के बारे में सोचा ना कि इनके बारे में या इनसे जुड़े हुए रिष्टे के बा वो इनके उपर सवार था तो ये परसन इस चीज को लेकर भी खुद से अपने आपको क्लारिफाइग कर पा रहे हैं कि आप जान पा रहे हो कि किस पिसमे के इंसान निकले जिनसे आपने प्यार करा इस इंसान को इवन इस वक में ये चीज़े भी जादा डिस्टर्ब कर रहे हैं कि आप इनके माइंड गेम को समझ गए हो जब तक आप इनके काम आए जब तक आप से नहीं काम पड़ा जब तक आप इन्हें देते रहे तब तक ये परसन आपके बने रहे लेकि जैसे ही नहीं चीज़े समझ में आने लगी कि अब वो चीज़े आप से नहीं मिलेंगी या किसी और से वही चीज़े और बेतर मिलेंगी तब इस इंसान ने आपके साथ के रिष्टे को खतम कर दिया तो ये परसन आप बेसिकली विवर्स ये इस चीज़ को लेकर क्लारिफाई हो रहे है खुद से कि किस इंटेंशन से आपकी तरफ बढ़े किस इंटेंशन से आपकी जिंदगी से गए और वो सभी इंटेंशन आप जान पा रहे हो अब उन चीज़ों को लेकर ये कितना भी यहाँ पर पॉलिश करते हैं कितना भी यहाँ पर चीज़ों को बेसिकली संभाले की कोशिश करते हैं आप अब यहाँ पर इनको लेकर क्लियर हो चुके हो विद्धे सेस ऑफ सोर्स और वही क्लारिटी आपकी आपको इनके लिए ए तक बाचीत हो रही थी तब तक even आप इन तक पहुचने की कोशिश भी कर रहे थे लेकिन अब क्योंकि यहाँ पर आपको clarity हो गई है तो यही तारण बन रहे हैं यहाँ पे आपका खुद से कोई कदम ना उठाने के पीछे का खुद से कोई step ना लेने के पीछे का ऐसे मुझे chances दिख रहे हैं थोड़ा सा इस इंसान को डर जादा लगने लगा है आपसे अपने कर्मों से आपको यह 24 गंटे सोच भी इसलिए रहे है या इस वक्त भी इसलिए सोचा जा रहा है इतना enhanced level पे क्योंकि जान पा रहे हैं कि इन्होंने किस intention से आपकी तरफ बढ़न रहे हैं कि अगर आप लोगों के case में कोई father figure है वो अब आपके partner को कहीं न कहीं आपकी तरह बढ़ने के लिए बोल रहे हैं एक new शुरुबात करने के लिए ने बोल रहे हैं या यह जो भी difficulties अब आई हुई है ना उन सभी difficulties से बहां निकलने के लिए आपसे माफी मांगने के लिए या आपकी माफी मिल जाए उस तरह से मतलब की ऐसे बात अगर समल जाती है तो ऐसे समाल लिया जाए तो उस तरह के एफ़र्ट्स उनके धुरू डाले जारे हैं और यही रीजन बन रहा है इस इंसान की side से अगर आपको तोड़ी बहुत भी छट पटा हट दिख रही है इस इंसान को इवन इस चीज की भी clarity हो रही है viewers कि आप बहुत प्यारे हो आप ऐसे इंसान हो आप हर रंग में रंग जाते हो आप वो बैते पानी के तौर पर हो जो जिस परिवार में जिस नदी में जाओगे उसके हो जाओगे तो वो सभी qualities ऐसा नहीं इस इंसान को नही समझ में आ रही है लेकिन यहाँ पर यह उससे कही ज़्यादा इस चीज को सोच रहे है कि आप अब उस इस तिती पर उस रास्ते पर पहुंच गए हो जहाँ पर आप इन्हीं नहीं समझने वाले हो समझने के लिए आप विरकुल भी अब इनको तयार नहीं रहोगे और यही आप इनका सामने से उपनी आपकी तरफ ना आने के पीछय का या सामने से आकर कोई एक्षन ना लेने के पीछे का बजाए वो सब चीजे करने के ए खुद चुपाते फिर रहे है ठुद अपना मुह आप से चुपाते फिर रहे है कुछ तो ऐसा mistake इन्हाने कर ही है जो शायद अभी आपके लिए वो डाउट में हैं लेकिन इन्हें पहीं न कहीं उस चीज़ से ज्यादा डल लग रहा है मुझे ऐसे भी चांसे दिख रहे हैं वेवर्स की सिंसान को ना सिफ के बल आपके लिए चीज़े लग रहे हैं कि अब आप इन्हें नहीं समझोगे इन्हें अपने आज़ पास का जो महौल है न वो भी ऐसा ही दिख रहे हैं कि आज़ पास के लोग भी अब इन्हें समझने वाले नहीं हैं इसी रीजन की वज़े से इन्हें अपने सराउंडिंग जो भी डिफिकल्टी या जो भी चैलेंजे अब नजर आ रहे हैं यह उनसे at least समझ जाया करते थे अब आप भी नहीं समझने के लिए तयार होंगे और obviously सामने वाला या सामने वाली जो भी इनके सामने है वो तो इन्हें बिल्कुल भी समझने के लिए तयार ही नहीं है अभी तक इस इंसान ने जो भी इनकी पावर थी लेकिन इस वक्त में मुझे ऐसे chances देख रहे हैं कि वो सभी decision इन्होंने अपने हाथ में तो ले लिये हैं लेकिन still अपने अडियल पन की वज़े से अपने जित्ती पन की वज़े से या आगे के जो भी रास्ते इने difficult नजर आ रहे हैं उस reason की वज़े से ये person खुद से शुरुवात नहीं कर रहे हैं अभी भी waiting mode पर या comfort zone में अपने आपको डाल कर इस चीज का इंतिजार इनके थ्रू करा जा रहा है कि चीजे अगर अपने आप से हो जाती हैं तो ज़्यादा बेतर है इस इंसान को इवन ये चीजे भी feel हो रही है कि अब आप ना अपनी धुन में हो मतलब पहले कहीं न कहीं आपका जो ध्यान था वो इन पर था या आप कहीं न कहीं इस चीज का वेट कर रहे थे कि अगर ये बढ़ते हैं तो आप इनके इने accept कर लोगे ये अगर आपसे दूसरा मौका मांगते हैं तो definitely आप उस चीज को लेकर हाँ बोल दोगे तो अभी तक तो इस इंसान को आपकी तरफ दे ये vibration मिल रही थी लेकिन अब इन्हें ऐसा लग रहे कि अब आप अपनी दुन में हो अपने comfort zone में हो और अब आपका अपने आस पास की चीजों पर ध्यानी नहीं है इसी reason की वज़े से अब आप की तरफ अगर ये एक नई शुरुबात का offer भी लेकर आते हैं वो risk भी लेते हैं तो आप शायद ही उस offer को grab करोगे या उस offer को पाने के लिए अपने उस comfort zone को आप छोड़ोगे जो आप जिस comfort zone में अपने आज में हो ठीक है एजन इने ही लग रहा है अगर ये अपने comfort zone में है तो आप भी हो लेकिन पहले आप इनके लिए अपने उस comfort zone को छोड़ने के लिए तयार थे अब नहीं हो, ये सबी चीजों को लेकर भी इस इंसान को काफी जादा doubt हो रहे हैं, clarity इस चीज को लेकर इस इंसान को नहीं है, लेकिन हाँ, शक इने इस चीज का है ऐसा देख पारी हो भी हुआज कि इस इंसान को नश्वक्त में ऐसे चीज़े जादा तकलीफ दे रही हैं जो उनके दिमाग में जादा हावी हुई पड़ी हैं कि कुछ ऐसा है जो अभी पैंडिंग है कुछ ऐसा काम है जो अभी पूरा नहीं हुआ है और अगर वो काम पूरा नहीं हुआ न तो कहीं न कहीं उस चीज़ का सर इनकी जिन्दगी पर पड़ेगा वो काम अगर पूरा नहीं हुआ तो अल्टीमितली ये रिलाक्स नहीं कर पाएंगे वो मेंटल पीस इन्हें नहीं मिल पाएगा और वो काम कहीं न कहीं इनका आप से होकर जाता है तो वो चीज़े हैं तो वो इने न इस वक में mentally काफी ज़्यादा तकलीफ दे रही है या डिस्टरप कर रही है चलिए इनके messages देखते हैं इस चीज़ को लेकर अब ये person आप से कहने की कहिछा रख रहे है गाइट कीजिए बताईए प्रेट गाइट प्रेट प्लीज डिवाएट 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 You deserve better आप से कहना चाहरे है कि अभी ने ऐसा लगने लगा है कि शायद आप इस जैसे इंसान को deserve करती नहीं हो आप इन से कहीं बेतर इंसान को deserve करते हो तब ही करने वाले ये बने हैं यहांके I hope you stay happy में यही उमीद है, यही आशा करने है, यही wish करें कि आप जहाँ पी भी हो, बहाँ पे खुश रहो Can't sleep at night, I think of you तो मैं यह आपको अल्रेड़ी बता चुकी हूँ कि सो नहीं पा रहे हैं, क्योंकि हर वक्त आपके बारे में अब सोच रहे है I still love you, आपसे प्यार अभी भी है यह भी मैं आपको अल्रेड़ी बता चुकी हूँ Just give me another chance जहां तो यहीं रहे है कि आप इन्हें दूसरा मौका दे दो लेकिन अंदर खाने पता है कि आपसे शायद वो दूसरा मौका शायद ही मिलेगा I want to kiss you, अपना प्यार आपको express करना चाहते हैं जिस प्यार की वज़े से आप इनके करीब आई I love you, कहना चाहरे हैं, आपसे प्यार करते हैं पूछना चाहरे हैं कि क्या आप move on कर गए हैं या नहीं I did not want to hurt you, और कहना चाहरे हैं कि कभी भी नहीं चाहते थे आपको hurt करना And I am innocent, यह कही नहीं बताना चाहरे हैं कि यह यहाँ पर नर्दोश है जबकि पता है आपको भी कि कही न कही शुरुबात में यहाँ पर पूरे इंटेंशन के साथ चीजे करी गई हैं ठीक है, लेकिन वो इंटेंशन क्योंकि काम्याब नहीं हुए हैं इसी रीजन की वज़े से अब यह यह शब्द भी आपसे कह रहे हैं चलिए मैं देख लेती हूँ हाला कि इनकी तरफ से आक्शन आने की कोई पॉसिबिलिटीज है या नहीं हाला कि मुझे ऐसी एनरजी दिख रही है कि अभी भी यह पॉर्टर ना अपने आपको एक बेटिंग मोड पर डाले हुए हैं इसी चीज़ का इंतजार है कि चीज़े ही के मुताबिक अगर हो जाए या घर बैटे हलुआ खाने को मिल रहा है उस तरह की अनरजी है जो बताईए डिवाइन के वीवस के पर संद की तरफ से किती तरह के एक्शन आने की कोई पॉसिबिलिटी है या नहीं डिवाइन गाइ इस इस प्रेट गाइड मुझे गाइड तीचे क्वीन बैंड इन इस को आपके लिए इस परसंद के दिल में पैशन वो जुनून है लेकिन कहीं न कहीं यह परसंद चाह रहे हैं से फॉर सिफ अपने बारे में सोचना एक सेलफिश यह परसंद ज्यादा बन रहे हैं बारे में ज्यादा सोचने की वजह से अपने ही जुनूर को अपने ही पैशन को अपनी ही आदत को जो इन्हें आपकी पड़ गई थी उसे इनके दूप काफी हद तक कंट्रोल करा जा रहे हैं ठीके अगर इनकी तरफ पे कोई actions आएगा भी न तो आपको कहीं न कहीं ऐसा ही फील होगा जैसे यह अब भी अपने बारे में सोच रहे हैं अब भी यह कई न कहीं वही बात लिए बैठी हैं जो बात कहीं न कहीं आपको अलग कर गई जिस वजह से आप लोग अलग हो गए तो ऐसे मुझे chances जादा दिख रहे हैं रही बात इनकी तरफ से actions आने की तो कि ध्यान रखिएगा इस बात को अपने बारे में ज्यादा सोचा जा रहे है इस इंसान के दू अब भी इस मोर पर आखर ठीके सो थोड़ी सी ऐसी रीडिंग आई है कि आपका इन चीजों को समझना भी जरूरी है आप इस चीज़ को इग्णोर भी नहीं कर सकते और यह सु जोड़ी भी में जानकारी देने में काम्याब हुई आप कनेक्ट कर बाए लिकिस तिल आपने अभी तक लाइक नहीं करा क्लेम नहीं करा ग्रेटिट्यूट नहीं दिया तो पहले जाकर यह करिएगा और क्लेम जरू से कीज़ेगा अपने युनिवर्स अपने डिवाइन को ग्रेटिट्यूट जरू से दीजेगा चैनल पर आप लोग मुझसे पहली बार जुड़े हैं से रीडिंग के मात्यम से तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरू से प्रेस कीजेगा विवाज ताकि जब भी नई रीडिंग चैनल पर आए तो उसकी नोटिफिकेशन आपके बास जरू से पहुँचे आज के लिए बस इतना ही मिलती हो मैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में ओके बाबाए